लिखनें श्री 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 एकसौ आट दुर्गा महोच्व अब एकसौ आट के वारे में लोग नहीं जानतें एकसौ आट वो छोटे नोटे कुशेशन्स रहें जो जीवन यापन करने के लिए उस प्रभुने भेजे हैं ज्यान तो किसी के बाप कहए नी जो ग्रान करना चाहे ले-ले पाऊ बुज़ुर्गों के दाबे हें तो ये हुनर आया है तो क्या ठार पुरान कौन-कुन से हैं हरिवन्ष पुरान पेवि भचन्वत पुरान झाल या चुट निवाव और आप आफ आप आप U का होया है हम कभी हो आए दो बार कुछ कहना चाहते हैं आप प्रोग्राम में पूचके नाम रखेगेगे अपने पितांजी से पूचके नाम क्यों रखा था thank you मेरे पितांजी से नाम पूचिए तब अपने पितांजीवता ही्द ऑफिर वह पिता इस आप पाई सुना के अपनी बात कतम कर आवात चुना भी तो रहाम है कि चौपाई आप लोग मानस की एक चौपाई है बिन पक चलाई सुने बिन काना कर्बिन करे करम विद्लाना आनंद ही सकलड़त होगी बिन बाड़ी बक्ता बड़ जोगी एक राम है घर घर लेटा एक राम है दृसरत बेटा एक राम है जगत परचारा एक राम है जगसे न्यारा जो जगसे न्यारा है उसके कैमरे के नीचे हम लोग खड़े हैं हम सब के सारे करमों को देख रहा है हाँ अगर पान बेचते तो स कि पैटो वह गाँ मैं यह तो कोầnरे बढ़र आए सब्सक्राइब कि पढ़िये न वह सारी ये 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 जो है हम लोग चंद्रमा और मंगल पे जा रहे हैं ये वहाँ पे पूछ रहे हैं कि ये रख लीजिए वो रख लीजिए पिता जी ने रखा था अगर ये होते हैं तो इनी जा रखवा ले तो अब तो आप पानी पियो और ये क्या काल सुनते जाओ चलिए बहुत धन हैं उनका मश्वरा सरांखों पे सोचेंगे पुनर जम तो होगी आप तो पंक्ती पे आओ रामा ही के वाल प्रेव प्यारा एक शब्द के बारे में कहना चाहते हैं सिर्फ एक शब्द है नमाज वा सभी लोग जानते हैं यह निवेदन करना चाहता हूं कि यह शब्द नमाज भाशा कौन सी है इंग्लिश है कि उर्दू है कि अर्भी है कि चाह है यह भाशा कौन सी है अगर चोरसिया जी बता दे तो उनका अभिनंदन है बहुत चंदर आज तो आपने लगता भीगो भीगो के देना तरह कर यह लखना हूं है भाईया जी अरे मुझे मालूम है उनको मैं जानता हूं पांडेटी मुझे मालूम है पांड़ियो फैने बहून जो सोजाने प्रह्मन जिसको प्रहरुम्न का घ्ञान वही प्रह्मन को उपर से तो आपने का और चोड़ी दी बात वहां शब्दे नमाज जी एक शब्द है और यह प्यार संस्कृत का शब्द है उर्दु में इबादत हिंडी में पूजा अर्चना उपासना इंग्लिश में प्रेयर और संस्कृत में नमाज क्यों इसको संदी भी छेत कीजिए नमध धन अज नमध नमन करना प्रगाम करना धंडवत करना सजदा कर जोग जहना समर्व हो जहना समर्फित करी ना जैज मंध पर जगाना धा良ाष रहाश होना बढ़क हो ना सरेंडर हो जाना को उस प्रभू के चरणों में इस सुपर कंप्यूटर को रख देना यह प्रभू तुही तबसे बड़ा है और तूने इस मनुष्य को बनाया है इसका अविश्कारक तुही है तेरे चरणों में हम समर्पित है इसलिए आज अनमा को नमन करना और यह हुआ नमाज एक मिन मेरे मेरे माथे पे थोड़ा हाथ रखेंगे आपको मालिक खोब अच्छा रखे और आप यह जो दृष्टी है प्रभू यह दृष्टी का एक चौथाई का चौथाई हिस्ता पांडे जी की तरफ नहीं आपी के तरफ जाओंगा है सब को मैं हाजी क्या गाओगी गाना गाना है राम जी का रुको अभी क्या नाम है तुम्हारा जागरती गुपता जागरती रुको भी बर्ट बालिश्वर बोले तुम्हें सुना क्या सुना अगर्शी सबसे महतुपुड चीज क्या लगी कि सबके भगवान एक है अराम से आ और उसमें भेद मत करिए कि तुमने नाम यह क्यों रखा वो नाम रख लो यह नाम रख लो बेदना करना हाना जी आपने कहा कि अठारा पुरार शोधार अमैन चारवेच छे शात्र अठारा पुरार शोधार आमैन एक सो आट उपनिशद जब जो बैनल लगते हैं दुरगाजी के महसों का लिखने शरी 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 श वार्म लोग नहीं जानते एक सो आट वो छोटे ठोटे कुषेटेशन कुटेशन से जो जीवन यापन करने के लिए उस परभूने भेजे हैं वह एक सो आट पूरां कभी है पूरां कभी है लेकिन आपने कहा ठारा पुरां के नाम आपको पता है और वेद भी पता है सब पता क learners स् Peyn विश्व पुराण से कल्वाण तक डाप अठारा परणने का विडवी और आप आप मका होई है हां मका भी हुआ है दो बार और तीन प्रोग्रशा मेरे जहां इश्वर का घर है वहाँ तीन प्रोग्राम वे वेद और कुरान के साथ क्यों आपके रुजछान हमलों कैसे जिसे fer इस तरफ गया इसलिए कि मैं जब आश्वी क्लास में था तो उसमें अनिमार संस्क्रित भी हिंदी किताब जड़ा हुआ था हाँ यह तो सच है तो एक शेप्टर था उसमें धूर कट मुनी और जो हमारे जो उस वक्त जो हमारे टीचर थे बिलकुल अटल विहारी जी के बिलकुल समानान पर थे वैसी चोटिया वैसी उनका कुरता वैसी होती और हम बतकिस्मती से टोपी लगाते थे तो आ गई बैठते थे अब पंडी की आ उन्हों कहां भी मौला ना जड़ा पढ़ो है तमने का गुरुजी कौन सा चेप्टर पढ़े है करने का धूर कट मुनी निकालो है तो पंड़ा उल्टा चोटी सी किताब ती अनिमारी स अन्सक्रिप उसमें लिखा था शुरू में एक स्विन बने धूर कटा नामा एक चाह मुनी आसीद एक बन में धूर कटा नाम के एक मुनी रहते थे यह उसका तर्जिमा ता सीधा सीधा अब वह बच्पन का जावाना बस वह बच्पन में तो शरारते होती है ना कुछ ना क अब जो पनिश्मेंट मिला कि एक मेज पर दूसरा मेज रखके और मुरगा बनाए गए बहुत बहुत बनाए बहुत बच्पन की बात थी लेकिन मैं लेकिन मैं यहाँ पर अब मैंने संस्क्रित को गर्ण करना शुरू किया सारी किताबें जो मिली पहडाली जो जहां से मिली जिस इस्टाल पर मिली जिस जगें मिली साब पहडाली अब एक चेश्टा उस्पन हुई कि भई सही चीज जानना चाहिए और जब सब को गर्ण किया तो मालूम हा कि एक ही की उपात्तियों नास्ते चेश्ट पूरे ब्रह्मान का माली के प्रमिष्वर है दूसरा कोई नहीं था नहीं है नहीं होगा किंचन चावर मीं नहीं एकम एवं अद॥ियम वह प्रभु अकेला है कोई दूसरा उसका भागीदार नहीं तो जब आप रामोचरीज मानस में आ आपको सुनाएंगे उर्दू में ये लिखा है पंडित ब्रिज नराइन चक्बस लखनवी ने बिल्कुल बड़ा बड़ा नाम है नराइन चक्बस लखनवी वो लिखते हैं मरियादा पुरुष्चोतम सीराम चंजी की जीवनी में के रुखसत हुआ वो बाप से लेकर वचन को पूरा करने के लिए तो पिताची जाके आग्या लेते हैं पिताची अब आपके आग्या का पार्ण करने जा रहे हैं और माता को जो आपने सो तेली माता को जो आपने वचन दिया उसको पूरा करने जा रहे हैं आपका आखरी दर्सन करने आए हैं तो उस वक्त का लिखते हैं कि रुखसत हुआ वो बाप से लेकर खुदा के नाम और राहे वफा की मंदिले अवल हुई तमाम पहली मंदिल खतम हुई और बाप चाह गया रेके हैं और वनमास खिली जा रहे हैं और जब माता जी चे पास गए तो उनसे जब पूछना चाहा तो उसमें लिखते हैं कि माता कौशल्या जी सिर्फ देखती रही और जब उसे पूछा उनसे जाज़त ली तो केंड़े लगी कि मैं खुश हूँ फूंग दे कोई इस तक तो ताज को अब तुम ही नहीं तो आग लगाँगी राज को जब तुम ही नहीं तो आख लगाँगी राज को चाहा आज भी कोई बेटा इतने बड़ी सल्तनत को ठोकर मार कर और पिता क्या अग्या का पालन करने के लिए तयार है यह वचल दिया है श्री राम चंजी ने यह वचल दिया है पूरी दुनिया को कि देखो अगर पिता कहे तो राज को भी ठोकर लगा दो उस जमाने में यह था कि बड़ा बेटा वही उत्रादिकारी होता था सब चोड़ के चले गए क्या भी कोई बेटा है तो इस राम के जीवनी से यह सबक लेना चाहिए अचारी जी आप तो आप ने तो आचारी अब बिल्कुल हम इसके आगे अब आप हमसे क्या कहो आएंगे यही इसी में कहना चाहता हूँ इसी बिसे में कहना क्याना चाहता हूं कि अब भाई साहब की बात को सुन करके हमारे जो जो बाइस तारीक का जो कारिक्रम हो रहा इसमें अब राजीनीत ना की जाए मैं अभी इस्प्रेश कर देना चाहता हूं कि जो आचारी और योगी सब मैं मैं मेरा नाम रभीन कुहार सुकुला था मैं एमकाम मैंने मैंने आपकी परिचे बिलापूरा जी मैं फिर वह कथा भागवत कहते हैं तो वही मैं देख रहा था हूं जो सरीता बह रही है कि दोनों आखों से दोनों आखों से जलधार बह रही है और शायद निशाद राज ने भगवान के जब चरण पकारे होंगे तो शायद यही रहा होगा द्रश्याद राज ने यही पूचा जब गये जो उत्रागिकारी हुए थे और तलाज करते हैं निशाद राज ने पूचा प्रभू आप कहने कि अपने भाई को ढूड़ने भरजी भरजी ने कहा तो कहने भाई को ढूड़ने के लिए पूरी फोज लेके आए हो आप फौज लेका है तो इसके माने तो आप उनका बिल्कुल खात्माहिं करने आए हो का नहीं अपने भाई को लेने आए अगर वो नहीं गये तो अम उनके जड़ों उनके चल्ड़ों में जो चीज है खाऊं उसी को ले जाके रखेंगे सिंगातन में खिराज करेंगे रामचरित मानस की कौन सा पंक्ति आपको सबसे मन को भाती है जादा तो यही भाती है कि बिन पक्चले सने बिन काना कर बिन करे करम बिन नाना आनन रही तकल रखोगी बिन मारी वक्ता बढ़ जोगी एक राम है घर घर लेटा एक राम है दर्शच बेटा और एक राम है जगत परचारा एक राम है जखे न्यारा और उस राम को कभ याद क पश्तित करते हैं उस राम को याद करते हैं जब अर्थि उठाई जाते हैं। ये जीवन प्रभू ने ये जीवन प्रभू ने दिया है जीवन दिया है संदर बनाने के लिए ये जीवन इसलिए नहीं दिया कि दर्थ कर ले अरेपिक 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 अ पूराण का पहला अशलोक सूरा इसमें सात आएते हैं और हिंदू-गायत्री-मंतरियाद है तो मुसल्मान को फातियाद है , लेकिन अगर इन दोनों का translation हमारे चचा से सुन लीजिए तो कोई फर्क नहीं है साथ घंड इसमें है साथ उसमें फर्क इसका है कि जिसको Sanskrit आती है इसको Arabic नहीं आती है जिसको Arabic आ जाए और उसको Sanskrit भी आ जाए वह हमारे चचा जिसा होगा इसलिए हर शक्त को चाहिए कि वो Arabic और Sanskrit दोनों पढ़े तब वो अद्धिन करेगा हमारे लखनो इन्वेस्टी में 160 साल पहले लखनो इन्वेस्टी को सब जानते हैं कैनिंग कॉलेज को कम लोग जानते हैं उसमें Oriental Studies in Arabic Persian and Sanskrit खोला गया था और पंडित और मौलाना साथ में बैट करके एक दूसरे को ग्यान बाटते थे वही ग्यान की दरुवत है और आज वही बाईस तारीक में होने जा रहा है क्या बात है ये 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 है दानिश्वर लोगों की बात ये बात अच्छी बात है दूसरी चीज़ मैं इसी दिलतले में एक और बढ़ाना चाहता हूँ कि इस वक्त हमारे लखनों इन्वेस्टी में हमारे वाइस चांसलर प्रोफेसर आलोक पुमार राय जो शायद सौ साल में मैं बान नवेस इन्वेस्टीम हूँ मैंने किसी कोई बुराई नहीं करना है लेकिन मैंने ऐसा पॉजिटिव और सोच ऑन दा स्पार्ट देखने वाला नहीं रेखा मेरे डिपार्टमेंट में इंग्लिश का टीचर एक सो साथ साल में नहीं मिलाता पिछले साल फैसला भी आया और मुझे टीचर भी मिल गया बहुत अच्छी बात बहुत बहुत शुक्रिया तैंकिस सो मच लेकर आपके शान ने अरे सामारे में बतना चीज में कि मैंने क्या है आप लोगों को सेवा दे रहे हैं आप और इतनी तगोदो और नहिनत कोशिश कर रहे हैं शिला तो असल पुपर्भू देगा परमेश्वर इंसान कुछ नहीं दे सकता इंसान तो तालिया वीट के वावा कर देगा हम दो शे की पल के सवार लूँ अभी इस तरफ ना निगाह कर मैं गदल की पल के सवार लूँ मेरा लफज लफज हो आई ना तुझे आईने में उतार लूँ क्या वाथ है क्या वाथ है हो आईना तुझे आईने में उतार लूँ मैं तमाम दिन का थका हुआ है क्या वाथ है इसी मोड़ पर तेरे साथ शाम गुजार लूँ में क्या वाथ है यह 72 साल की आवाथ है अब अठारा साल में कैसा रहोगा अच्छा के साथ यह लगनों का यह लगनों का अंदाज है हुजूर यह लगनों का अंदाज है जिसमें चुहल भी है संजीदगी भी है इल्म भी है और इसके साथ साथ बहुत कुछ सीखने के लिए सबक भी है अब हमारे इस जगे जो यह पॉलिकल लीडर्स है जो हड़ी डाल दो तो खूब लड़ते हैं अगर अगर कहीं छीरा और कोई चीज डाल दो तो नहीं लड़ेंगे हड़ी पर लड़ेंगे उनके बारें भी दो शेर सुझे जा जा बहुत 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 दिरशाथ ये अदा भी ऐसा की वाह क्या निराली है ये अदा भी ऐसा की वाह क्या निराली है एक जाम छलका है और एक जाम खाली है मालदार मालदार होता जा रहा है वो गरीब गरीब होता जा रहा है वाह रे देश के चलाने वाले लोग अब दूसरा भी शेर सुन लिजे इसके ताद जखम पता पता है और दर्द डाली डाली है हर तवका परिशान हर आदमी परिशान हर घर में परिशानी जखम पता पता है और दर्द डाली डाली है ए मेरे चमना खिल कौन तेरा माली है सब परिशान है मगर कोई इस परिशानी की जिम्मेदारी लेने को तैयार ने है